एवरीवन, मैं हूं चिश्तिया और आप देख रहे हैं Chish beauty, जहां हम बात करते हैं फैशन, Beauty और डीआईवाईज की। आज की वीडियो गाइस होने वाली है हिबिस्कस जेल। जी हाँ, हिबिस्कस hair growth जेल की वीडियो है। Because आपको पता है कि कुछ टाइम से मैंने प्लांट अभी न्यू लिया है एंड उसमें एक फ्लावर निकलता है, फिर दूसरा आता है, फिर दूसरे दिन तीसरा आता है, फिर ऐसे मतलब एक साथ ऐसा नहीं कि मेरे पास बहुत सारे फ्लावर एक साथ निकल गए हो, एक दिन निकलता है फिर दो दिन छोड़ के दूसरा तीसरा। तो मुझे ऐसे करके आपके लिए रेमेडी लेकर आनी है। वैसे तो मैं हिबिस्कस पाउडर भी यूज़ कर सकती हूँ सभी के लिए, लेकिन मैं चाहती हूँ कि नहीं, मुझे फ्लावर से ही रेमेडी बनानी है। मतलब मुझे, मैं ये चाहती हूँ कि मैं पूरा प्योर हंड्रेड परसेंट प्योर वाली चीज़ आपके साथ शेयर करूँ। आपके पास फ्लावर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप पाउडर के साथ भी इसको बना सकते हैं, ठीक है। एंड हो सके तो आप लोग भी आ, क्या करना, प्लांट लाके <laughs> और घर पे रख लेना, क्योंकि सबको प्लांट का तो बहुत शौक होता है ना। तो एक फ्लावर और निकल गया था, इसलिए मैंने आपके लिए hair growth जेल बनाया है, जो कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। उसका रिजल्ट तो अमेजिंग वाला है। तो आप लोग देखो वीडियो, इसको बनाना कैसे है, लगाना कैसे है और आफ्टर रिजल्ट सब कुछ आपके साथ शेयर करा है इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक देख लिया करिए, बीच में मत जाया करिए। मैं इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आपको देती हूँ ना कि मतलब अगर आप ध्यान से वीडियो देखोगे ना तो आप मतलब आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे, ये समझ लीजिए। आपके अंदर एक मोटिवेशन आएगा, आपके अंदर एक आप क्रेजी बन जाओगे आप कि यार हमें भी ये करना है, हमें भी ये करना है, हमें भी बालों के लिए ये करना है। तो लास्ट तक वीडियो को देख लिया करिए। दस से पंद्रह मिनट के अंदर की वीडियो होती है, इतना ज़्यादा नहीं होता है, बट आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है वो, इसलिए बोल रही हूँ। और सबके साथ शेयर ज़रूर करा करिए हर वीडियो को। एंड फर्स्ट टाइम चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। एंड अगर आप लोग पहली बार मेरी वीडियो आज देख रहे हो एंड आपको पता नहीं है कि मैंने और कौन कौन सी वीडियो डाली है, तो प्लीज़ गाइज आप लोग मेरी पुरानी जो वीडियो है कल से जितनी डाली वन वन बाय, जैसे आपको टाइम मिले वैसे वन बाय वन आप वीडियोस को देखते रहिए, आपको इतना ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा ना। उनको आप जब देखोगे ना आपको चीज़ें समझ आने लगेगी, हमारा हेयर फॉल के क्या कारण होते हैं, बाल कैसे बाहर आकर गिरता है, उसका क्या सर्किल चलता है बालों का, मतलब बहुत सारी चीज़ें जो कि आ, मुझे नहीं लगता किसी ने भी आपके साथ शेयर की होगी, लेकिन मेरी वीडियो में आपको हर चीज़, आपको हर चीज़ डीपली मिलेगी। Because मैं जो भी चीज़ करती हूँ वो डीपली ही जाकर करती हूँ, डीपली ही हर चीज़ को सोचती हूँ, हर चीज़ को मतलब करती हूँ, then उसके बाद आपके साथ शेयर करती हूँ। तो ठीक है, तो चलिए वीडियो को देखिए, रेमेडी को देखिए कैसे बनानी है। Thank you. And guys मेरी चाय आ गई है तो मैं चाय पीती हूँ जब तक आप लोग रेमेडी देखो, ठीक है।
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये फ्लावर <laughs> निकल चुका है एंड सिस्टर के मैंने हेयर बन के ऊपर इसको लगाया था because वो बोल रही थी। मैंने कहा चलो थोड़ा सा एंजॉय कर लेते हैं, उसके बाद रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये एक फ्लावर निकला है एंड पहले मेरे पास एक प्लांट ऑलरेडी ये था, लेकिन वो पता नहीं यार पूरा जल गया, पता नहीं क्या हुआ उसको। पहले इस मतलब काफ़ी टाइम पहले था तो मैं यूज़ करती थी इसकी रेमेडीज़, लेकिन बीच में वो पूरा ख़राब हो गया। तब मैं इसकी <laughs> न्यू मैंने इसको मतलब मंगाया मार्केट से एंड अब चलो ये अच्छा हो गया। और इस बार मैंने इसको धूप में नहीं रखा, थोड़ा सा छाँव में रहता है, थोड़ा धूप में रहता है, ऐसे रखा है। अब बिल्कुल सही है, अब काफ़ी अच्छा इसकी है ना कलियाँ भी निकल रही है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक फ्लावर है, इसको अभी आप देखेंगे तो ये जो होता है ना इसको पीसने का, इसके अंदर मैं पीसूँगी because मेरी बहुत इच्छा हो रही थी, हमेशा ग्राइंडर में डाल के पीसती हूँ मैं, लेकिन पता नहीं क्यों मेरा बहुत मन हो रहा था कि मैं इसके अंदर पीसूँगी, इसलिए मैंने कहा चलो इसके अंदर मैं लेती हूँ। तो इसको बारीक बारीक सारी जो लीफ है ना इसकी, वो मैंने इसमें पेटल्स है उसको निकाल दिया है और क्या बोलते हैं पीछे का है वो हटा दिया और छोटे छोटे टुकड़े कर लिए मैंने ताकि इजीली जल्दी से वो फास्टली थोड़ा क्रश हो जाएगा। ऐसे ही मेरा मन हो रहा था इसमें करने का, और आप तो ग्राइंडर में डाल के कर लेना, ठीक है। <laughs> मैंने तो ऐसे ही किया है इसको, क्योंकि हम हमेशा उसके अंदर पीसते हैं तो कभी मन होता है ना कि यार कभी इसके अंदर पीसा है ऐसे, इसलिए तो बस इस तरह से मैं इसको अच्छे से पीस रही थी। लेकिन पूरा बारीक अगर बोले ना तो एकदम पेस्ट नहीं हुआ था ये, इसकी जो लीव्स है ना वो थोड़ी सी मतलब रह गई थी। तो इसके अंदर फिर तो यहाँ पर मैं धीरे धीरे इसको क्रश करती जा रही थी, बट अच्छे से मतलब हुआ तो था लेकिन बहुत अच्छे से नहीं हुआ था। फिर मुझे लगा इसके अंदर थोड़ा सा मुझे पानी डालना है तभी अच्छे से हो पाएगा, है ना। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने Aloevera Gel डाला है और Aloevera Gel मैंने नॉर्मल ये पतंजलि वाला ही लिया है। पानी ले रही थी मैं, फिर मैंने कहा नहीं पानी तो नहीं डालना है बिकॉज़ ये पैक है ना इसलिए। तो फिर मैंने इसको पतंजलि इसका एलोवेरा तो मुझे ऐड करना ही था वैसे भी, तो मैंने इसको एलोवेरा डाल के और फिर अच्छे से किया ना तो फिर काफ़ी अच्छे से हो गया था ये। एंड फिर इसको मैंने क्या करा, मैंने कहा चलो अब थोड़ा सा इसमें हो गया, थोड़ा इसको ग्राइंडर में डाल लेते हैं। एंड ग्राइंडर में डालने के बाद में भी इसको हम थोड़ा सा ग्राइंड कर लेते हैं। तो मैंने इसको फिर ग्राइंडर में डाला और ग्राइंडर में डाल के फिर कर लिया। एंड हिबिस्कस के जो फ़ायदे हैं वो मैं इसकी जो फर्स्ट वीडियो लाई थी ना गाइस टोनर की, उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि हिबिस्कस कैसा है आपके बालों के लिए, इसका ऑयल बनाया उसके अंदर बताया। दोनों के जो लिंक है ना वो आपको एंड स्क्रीन में मिलेंगे, तो वो वीडियो ज़रूर देखना, वो काफ़ी अच्छा है। मैंने टोनर पूरा यूज़ किया है एंड मेरा तो ख़त्म भी हो गया, मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। आप लोग ज़रूर ज़रूर बना के यूज़ करना, बाल बिल्कुल ड्राई नहीं होते हैं, एकदम सिल्की स्मूथ रहते हैं उससे बाल, ठीक है। और ऑयल जो है वो भी काफ़ी अच्छा है एंड बालों की hair की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है हिबिस्कस से। आपके जो बाल झड़ रहे हैं ना वो बिल्कुल कंट्रोल में आ जाएंगे और न्यू हेयर्स उगना स्टार्ट होते हैं, बालों में थिकनेस आती है, बाल लंबे भी होते हैं, रूट्स है वो स्ट्रॉन्ग होती है, हेयर फॉलिकल्स है वो स्ट्रॉन्ग होते हैं, उसको अच्छा नरिशमेंट मिलता है। मतलब हम ओवरऑल देखें तो बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया, इसके अंदर पिस गया था ये, काफ़ी सारा हो गया था। फिर मैंने क्या करा, इसको पूरा बाहर निकाल लिया। एंड इस तरह से आप लोग भी कर लीजिएगा, और नहीं तो आप ग्राइंडर में इसको डायरेक्ट डाल के, और मतलब आप लोग तो चार पांच फ्लावर लेना, ठीक है। मेरे पास एक ही फ्लावर था ना, इसलिए मैंने एक लिया है। आप लोग ज़्यादा बनाए तो इसमें से आप तीन चार फूल लेकर डाल देना, ठीक है। और एलोवेरा जो जेल है वो आप दो से तीन चम्मच डाल सकते हैं। यहाँ जो मैंने डाला ना वो दो तीन चम्मच ही था। तो इसको मैंने फिर सोचा कि ग्राइंडर में डाल लेती हूँ ताकि और भी अच्छे से फाइन पेस्ट बन जाए। तो मैंने इसको फिर ग्राइंडर में डाल के अच्छे से पेस्ट इसका रेडी कर दिया था। एंड गाइज जो जो वीडियोस मैं रेगुलर लेकर आ रही हूँ, आप लोग कर तो रहे हो ना, मुझे बताना कमेंट करके कौन कौन, और काफ़ी लोग कर रहे हैं एंड फीडबैक दे रहे हैं, वो मुझे बहुत अच्छी खुशी हो रही है कि आप यूज़ कर रहे हैं उसके बाद फीडबैक आ रहा है। तो इससे पता चलता है, देखिए दूसरों की भी हेल्प हो जाती है ना, वो फीडबैक पढ़ते हैं तो कि हाँ इन्होंने यूज़ किया तो इनको फ़ायदा हुआ। तो वैसे तो देखें तो सबकी स्कैल्प अलग होती है, सबका हेयर का टेक्सचर अलग होता है, सबको फ़ायदा भी अलग अलग मिलता है ना। किसी को एक दिन में फ़ायदा मिल जाता है तो किसी को दस दिन में फ़ायदा मिलता है, किसी को एक महीने में मिलता है, क्योंकि सबका अलग है। कोई देखिए जो बहुत अच्छा हेल्दी खाना खाता है ना, उनको तो एक ही दिन में फ़र्क दिख जाएगा, ठीक है। जो थोड़ा सा नॉर्मल खाना खाते हैं उनको चार पाँच दिन में फ़र्क लगेगा। जो बिल्कुल ही अच्छा हेल्दी डाइट नहीं ले पाते उनको तो पंद्रह दिन बीस दिन एक एक महीना लग जाता है, उनको पता ही नहीं चलता कि हमारे बालों में कुछ फ़र्क भी हो रहा है या नहीं, बिकॉज़ उनकी डाइट ही अच्छी नहीं है। तो मतलब डीआईवाई के साथ डाइट भी अच्छी होनी चाहिए ना, इसलिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये मैंने सॉरी रे नेचुरल्स जो है ब्रांड, उसका मैंने यहाँ पर Castor oil है वो इसके अंदर डाला है एक चम्मच। एंड मैंने रे नेचुरल्स का ही coconut oil है ये डाला। इसकी प्रॉपर कल वीडियो आ जाएगी, कल परसों एक दो दिन में आ जाएगी इस ब्रांड की, तो इसके बारे में मैं आपको काफ़ी सारा बताने वाली हूँ, ठीक है। तो इसका मैंने coconut oil है वो भी मैंने एक चम्मच डाला है, दोनों एक एक के चम्मच डाल दिए हैं। एंड इसको ग्राइंड, ये सब चीज़ें मैं डाल रही हूँ ना, उसके बाद में मैं ग्राइंडर में डाल के और फिर जला लूँगी। ये मैंने इसका रोज़मेरी लिया है, रे नेचुरल्स का ही Rosemary Essential oil है, तो एसेंशियल ऑयल मैंने ऐड किया है। ये एसेंशियल ऑयल काफ़ी अच्छे होते हैं ना, देखिए बालों के लिए थिकनेस लेकर आते हैं और सारी चीज़ें होती है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो यहाँ पर मैं इसके चार से पाँच जो मैंने ड्रॉप है वो इसमें डाल दी है। एंड जो सेकंड हम देखें तो सेकंड मैंने tea tree essential oil है वो लिया है। And tea tree essential oil भी इन इसी ब्रांड का है। तो ये इसका मैंने टोटल इसके भी पाँच चम्मच डाल दिया और सबके साथ ड्रॉपर मिल जाता है तो इजी होता है आपको निकालने में, है ना। तो यहाँ पर मैंने इसके भी पाँच चम्मच डाल दिए। तो ये हमारी रेमेडी बन चुकी है, बस हमने जेल बना लिया है, हिबिस्कस जेल है हमारा ये, और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है गाइस। आप लोग ज़रूर बना लेना बालों की हेयर की ग्रोथ के लिए, ठीक है। आज आप सोच रहे होंगे कि दीदी इतनी धीरे धीरे क्यों बोल रही है, एक्चुअली लेट नाइट में <laughs> वॉइस ओवर कर रही थी और आसपास है ना एकदम, मतलब आपको पता है अब सर्दी का टाइम है तो बहुत फिर तेज़ नहीं बोल सकते, सो दैट मैं स्लो स्लो बोल रही हूँ।
ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने ग्राइंडर में डाला ना तो इसका पेस्ट है वो कुछ इस तरह से हो गया। एलोवेरा डाला तो एकदम क्रीमी क्रीमी टेक्सचर हो गया इसका, तो बिल्कुल क्रीम लग रहा है, ऐसे हम बोल सकते हैं इसको एलोवेरा नहीं हिबिस्कस जेल या हिबिस्कस क्रीम भी बोल सकते हैं ना। एंड ये काफ़ी अच्छा है, इसको आप फेस पर भी अप्लाई कर सकते हो। पता है थोड़ी सी आप निकाल के डिबिया में डाल के और रात में सोना तब इसको फेस पर भी लगा सकते हो, क्योंकि जो जो हमने चीज़ें डाली ना वो सारी फेस के लिए भी अच्छी है। तो आपने देख लिया है बहुत ही अच्छे से ये पिस चुका है। एंड हाँ, इसका जो एप्लीकेशन है वो आप लोगों को कल की वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है, कल की वीडियो। तो गाइज़ ये हमारा हिबिस्कस hair growth जेल बनकर रेडी हो गया है, जो कि हमारे hair के लिए बहुत अच्छा है, हमारे बालों में बहुत अच्छी शाइन आने वाली है। आप लोग इसे ज़रूर ज़रूर बनाइएगा। और आप फ्लावर है ना दो तीन ले लीजिएगा, मैंने एक ही लिया बट आप तीन चार ले सकते हैं, ठीक है। और बाकी क्वांटिटी आप सेम रख सकते हैं। एंड इसको धूप में ज़रूर रखिए, मैं आपको हर बार बोलती हूँ विंटर में आप इसे धूप में रखेंगे और उसके बाद लगाएंगे ना तो आपको बिल्कुल ठंडी नहीं होगी, चाहे कुछ भी लगा लो आप धूप में रखने के बाद में, ठीक है।
मैं बहुत सारी चीज़ें ट्राई कर रही हूँ अभी, बहुत सारी चीज़ें आप ये समझ लो डीआईवाई चीज़ें हैं, साथ ही साथ मैं बाहर की चीज़ें मैंने बहुत सारी मंगा ली है एंड वो भी मैं ट्राई कर रही हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें आने वाली है, बस आप लोग मतलब थोड़ा सा पेशेंस रखो थोड़ा सा, और आपके पास एक से एक चीज़ आने वाली है। एंड बस करते रहना, मेरे साथ साथ आप लोग भी करिए ज़रूर, आपको बहुत अच्छे वाले रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है। वन बाय वन जैसे मैं बताती हूँ वैसा आप लोग करना, आपको शानदार रिजल्ट मिलेंगे। मतलब ये समझ लो मैं आपके बालों का है ना ऐसे कर दूंगी ना कि आप लोग के बाल इतने लंबे हो जाएंगे कि आपको कटवाने पड़ जाएंगे, सच्ची बता रही हूँ, अगर आप लोग कंटिन्यू मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो।
तो गाइज़ आपने देख ली है रेमेडी, पसंद आई है तो बहुत सारे लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और इसका एप्लीकेशन है ना वो आपको कल की वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। Bye bye, take care, healthy.